अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज अगेन वीडियो में हम fifty two pieces multi functional foot kit के बारे में बात करेंगे और इसके foot को आज यूज़ करेंगे और इसकी कंप्लीट आपको uh, जो है ट्यूटोरियल मिलेगा। braiding foot के बारे में आज हम बात करेंगे कि हमने इसको किस तरीके से यूज़ करना है, इंस्टॉल करना है। ये देखिए यहाँ पर मैं आपको कैमरे में जूम करके दिखा रही हूँ। This is the braiding foot, ठीक है। इसका क्या यूज़ है, इसको हमने किस तरीके से इस्तेमाल करना है वो हम देखेंगे। पहले मैं आपको बहुत ही अच्छे से और क्लियरली इसको दिखा दूं कि braiding foot होता किस तरीके से है। बेसिकली ये देखें इस तरीके से ये foot होता है और इसके सेंटर में एक होल है और नीचे की तरफ से अगर बैक पे दिखाऊं तो ये बैक पे भी बीच में से थोड़ा सा मार्जिन दिया गया है। कोई भी लेस या कोई भी ब्रेड जो हम फैब्रिक पर अटैच करना चाहते हैं उसके लिए, उसकी पासिंग के लिए थोड़ा सा वे दिया गया है। उसको सेंटर से जो है वो छोटा सा एक बारीक सा आप कह लें होल टाइप जगह बनी हुई है जहाँ से हमारी कोई भी लेस वगैरह जो वो इजीली निकल जाती है या ब्रेड जो होती है, लेस नहीं, बेसिकली ये braiding के लिए यूज़ करते हैं हम इसे। जैसे कि हमारे पास यहाँ पर ये चूरमा डोरी है या इस तरह की दूसरी ब्रेड्स होती हैं जिनको हम डेकोरेट डेकोरेट करने के लिए फैब्रिक को यूज़ करते हैं। तो इस foot के ज़रिए हम इसको बिल्कुल इजीली अटैच कर सकते हैं फैब्रिक के ऊपर और इसको मूव कर सकते हैं। ये देखें यहाँ पर नीचे की तरफ इसकी जितनी भी स्पेस है उसमें से ये ब्रेड जो है वो बहुत इजीली निकल जाएगी और जो है नीडल इसके ऊपर बिल्कुल इजीली वर्क करेगी। इसको हमने किस तरीके से इंस्टॉल करना है और कैसे डिज़ाइनिंग करेंगे वो मैं आपके साथ डिटेल में बताती हूँ आज आपको। यहाँ पर देखिए मैंने सबसे पहले तो ज़ीरो नंबर फ्यूजिंग ले ली है और इसको हमने यहाँ पर अटैच कर लिया, बिल्कुल ज़ीरो नंबर है। ये देखिए इसमें से हैंड भी इजीली नज़र आ रहा है और फैब्रिक के ऊपर हमने इसको पेस्ट कर लेना है। ये इजीली रिमूव भी हो जाएगी और वॉश होने के बाद ये जो है वैसे भी उतर जाती है। अब यहाँ पर आपने कौन सा भी कॉन्टीन्यूस डिज़ाइन जो है इसके ऊपर बना लेना है जिसके अंदर हमें ब्रेक ना करना पड़े डिज़ाइन को, कोई सा ऐसा मोटिव हम बनाएंगे। देखिए बिल्कुल इजी सा भी मैं आपको ये जूम करके दिखाऊंगी और इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। कोई भी कॉन्टीन्यूस हमने फ्लावर बना लेना है, कोई भी ऐसा पैटर्न ड्रॉ कर लेना है जो बिल्कुल कॉन्टीन्यूसली चले, जहाँ पे हम इसे तोड़ना ना पड़े और बार बार डोरी को तोड़ के और कट करके ना लगाना पड़े, ठीक है। तो इस तरह का हम कोई सा भी मोटिव बना लेंगे। ये आप ट्राउज़र पर, बच्चों की शर्ट्स पर डिज़ाइनिंग के लिए इस तरह की मोटिव्स बना सकते हैं और उसके ऊपर डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो इसका।
क्लियरली आपको मज़ीद ज़्यादा क्लियर उस टाइम नज़र आएगा जब हम इसको बना लेंगे और बिल्कुल उसमें आपको प्रोमिनेंट होकर ये चीज़ नज़र आएगी। और एक कॉर्नर से हम डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे और बिल्कुल एंड में आकर हम डोरी को कट करेंगे। अब यहाँ पर मेरे पास चूरमा डोरी है, यहाँ पर मैं वो यूज़ कर रही हूँ। आप कोई सी भी ब्रेड ले सकते हैं, इस तरह की कोई सी भी डोरी ले सकते हैं और इसको जो है आप यूज़ कर सकते हैं। सिंपली हमने जैसे दूसरे pressure foot अटैच करते हैं, सेम वैसे ही हमने इसको अटैच कर लेना है। ये देखें बिल्कुल इजीली ये इंस्टॉल हो जाता है इसके अंदर और इस तरीके से मूव करेगा तो उसमें आपने टेंशन नहीं लेनी है। और उसके बाद आपने फैब्रिक को नीचे एडजस्ट करना है और इसके एक स्टार्टिंग पॉइंट से हमने जिस टाइम स्टार्ट करना है तो उससे पहले हम अपनी डोरी को इसके सेंटर में से गुजार लेंगे, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है स्क्रीन पर। और उसके बाद हमने pressure foot को नीचे जो है प्रेशर बार को हम नीचे कर लेंगे और उसके बाद हम इसके ऊपर सिंपल सादा स्टिच, जो स्टिच नंबर वन है वो लेकर और हम इसकी स्टिचिंग करेंगे, ठीक है। और इसकी लेंथ और विड्थ को हम यहाँ पर एडजस्ट करते हैं 3.0 पर और जो दूसरी इसकी विड्थ है वो हम 1.5 पर लेके जाएंगे, ठीक है। 1.5 एंड 3.0 ये हम इसकी सेटिंग कर लेंगे। आपने अपनी ब्रेड के अकॉर्डिंग करना है कि ब्रेड के सेंटर के अंदर हमारे पास स्टिच जो है वो लाजमी आना चाहिए। इसके अलावा आप इस स्टिच के अलावा स्टिच नंबर फोर भी यूज़ कर सकते हैं जो कि ज़िगज़ैग स्टिच है। अब ये देखें सिंपली हमने इसके जो ब्रेड निकालने की जगह बनी हुई है वहाँ से हमने इसको पास कर देना है ब्रेड को। और उसके बाद हमने बिल्कुल अपने डोरी के या ब्रेड के सेंटर में अपनी नीडल को एडजस्ट कर लेना है। और एडजस्ट करने के बाद हमने यहाँ पर सिंपली अपने जितनी भी ड्राइंग की है फ्री हैंड उसके साथ साथ हमने इसको लेकर आते जाना है, घुमाते जाना है और इसको हमने स्टिच करते जाना है। सो, बहुत ही इजी वे में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसको जब अभी ये आपको कंप्लीट करके दिखाऊंगी तो इसकी बहुत ही एक अमेजिंग सी लुक आती है और इम्बोजिंग किया हुआ एक डिज़ाइन ये जो है आपको मिलता है। स्पेशली जो एक प्लेन फैब्रिक होता है उसके ऊपर आप दामन पे इस तरह की डिज़ाइनिंग कर सकते हैं, बड़े बड़े मॉडल्स बना सकते हो, उसके अंदर आप बीड्स यूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा आप पेटल्स को पहले फिल करके उसकी आउटलाइन आप इस तरीके से कर सकते हैं। यानी कि बहुत से आइडियाज़ हैं, अगर आपके पास ये foot मौजूद है तो आप इससे बहुत से वर्किंग जो है वो ले सकते हो। सेम जो है अब मैं इसकी इस स्टिचिंग जस्ट ओनली करती जा रही हूँ। जो जो हमारे पास डिज़ाइन था देखें कहीं पर भी मैंने अपनी डोरी को आ, कट नहीं किया है। थ्रू आउट ये हम एक ही डिज़ाइन लेकर जा रहे हैं और इसको हमने इसी तरीके से डोरी को घुमाते हुए अपने डिज़ाइन को कंप्लीट कर लेना है।
तो वो व्यूअर्स जो आज फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसके साथ साथ बेल आइकॉन बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। इस तरह की बहुत सी वीडियोस और इस तरह के बहुत से आइडियाज़ जो हैं वो मैं अपलोड करती रहती हूँ, तो उसको ज़रूर देखिएगा। अगर आप मज़ीद इस इससे रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप janome machine वर्किंग की प्लेलिस्ट सर्च कर सकते हैं मेरे चैनल पर। उसके अंदर आपको बहुत सी इसकी वर्किंग janome machine से रिलेटेड तकरीबन बहुत सी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, वो आप वॉच कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर अब तकरीबन हम एंडिंग पर आ रहे हैं। इसी डिज़ाइन को हमने कंटिन्यू घुमाते जाना है और एंडिंग आपको दिखाऊंगी कि वो हमने किस तरीके से इसकी करनी है और इसको हम फिनिश किस तरीके से करेंगे। यहाँ पर देखिए हमने अपनी डोरी को कट कर लेना है जब हम एंडिंग पर आएंगे और उसके बाद हमने इसको सिंपली फोल्ड कर देना है। इसे अच्छे से फोल्ड कर लेंगे और अगर फोल्ड नहीं हो रही हो तो आपने प्रेशर बार को ऊपर की तरफ उठाना है, नीडल को अंदर की तरफ रखना है। ये देखिए ऊपर की तरफ इसका टो जो है वो चला जाएगा। तो उसके बाद आपने अपनी डोरी को जो है फोल्ड करना है और उसके ऊपर दो से तीन आपने स्टिचेस दे लेने हैं। आप पेंसिल से या आप कटर के साथ, ठीक है, इसको सेट कर लेंगे, अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे और उसके बाद आप इसकी फिनिशिंग कर देंगे। कुछ ऐसे भी डिज़ाइन होते हैं कि हम एक कॉर्नर से स्टार्ट करते हैं और एंड पर जाकर हम दूसरे कॉर्नर में जाकर एंड कर देते हैं, उस पर हमें सेंटर में इस तरीके से इसकी एंडिंग नहीं करनी पड़ती, तो आप उस तरह का डिज़ाइन भी ले सकते हो। ये देखिए यहाँ पे ऑलमोस्ट हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। अब हमने सिंपली ज़ीरो नंबर की जो फ्यूजिंग थी उसको हमने रिमूव कर देना है। रिमूव करने के बाद यहाँ पर हम पहले इसको सेपरेट कर लेंगे और उसके बाद हम इसको कट ऑफ कर देंगे, अच्छे से प्रेस करेंगे और ये देखिए इसकी फ़ाइनल लुक आपके सामने है। अगर आप चाहें तो इसकी अभी ये जो हमने पेटल्स बनाई हैं आप इसको पहले अच्छे से फिल कर सकते हो। फिलिंग करने के बाद आप इसकी आउटलाइन कर सकते हो। देखें कितना आउटस्टैंडिंग ये लग रहा है और बहुत ही अच्छी लुक दे रहा है। इसी तरीके से बहुत ही डॉल्स की पिक्स या इस तरह के कोई से भी स्केचेस टाइप आप जो है वो बच्चों की शर्ट्स के ऊपर ड्रॉ करके और उसके बाद आप उसको बना सकते हैं braiding foot के ज़रिए। I hope आपको ये सारी वीडियो और सारी वर्किंग अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.